नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Nameologybyneha चैनल में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं VANDANA नाम की लड़कियों के बारे में, जिसकी रिक्वेस्ट सुमन ताई और यमराज चैनल से हुई है। लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि आपको चैनल पर आने वाली नई वीडियोस की जानकारी भी मिलती रहे। VANDANA नाम का मतलब, अगर आप अपने बच्चे का नाम VANDANA रखने की सोच रहे हैं तो पहले उसका मतलब जान लेना ज़रूरी है। आपको बता दें कि VANDANA का मतलब दुआ होता है। दुआ मतलब होने के कारण VANDANA नाम बहुत सुंदर बन जाता है। आपको बता दें कि अपने शिशु को VANDANA नाम देकर आप उसके जीवन में सकारात्मक संभावनाओं को बढ़ा सकते हैं। VANDANA नाम की राशि। VANDANA नाम की राशि वृषभ होती है। वृषभ राशि का स्वामी ग्रह शुक्र है। इस राशि वालों के लिए शुभ दिन शुक्रवार और बुधवार होते हैं। कुलस्वामिनी को वृषभ राशि की VANDANA नाम की लड़कियों का आराध्य माना जाता है। VANDANA नाम की लड़कियां गले से संबंधित रोगों से अक्सर पीड़ित रहती हैं। ये लड़कियां मोटी होती हैं। VANDANA नाम की लड़कियां आलसी और खाने पीने की शौकीन होती हैं। VANDANA नाम की लड़कियां विश्वास की पात्र होती हैं और किसी भी काम को पूरा करने के लिए हमेशा तैयार रहती हैं। VANDANA नाम का शुभ अंक। VANDANA नाम की लड़कियों का ग्रह स्वामी शुक्र है और शुभ अंक छः है। छः अंक वाली VANDANA नाम की महिलाएं बेहद ही आकर्षक और सुंदर दिखती हैं। VANDANA नाम वाली लड़कियों को साफ सफाई बहुत पसंद होती है और ये कलात्मक होती हैं। इन महिलाओं को घूमना फिरना पसंद होता है। इनमें सहनशीलता भी काफ़ी होती है। VANDANA नाम वाली लड़कियों की किस्मत में विदेश यात्रा का योग बन सकता है। VANDANA नाम की लड़कियों को अपने माता-पिता से अत्यंत प्रेम मिलता है। VANDANA नाम का व्यक्तित्व। जिन लड़कियों का नाम VANDANA होता है उनकी राशि वृषभ होती है। इस राशि से जुड़ी VANDANA नाम वाली लड़कियां आसपास के दोस्तों, लोगों, नौकरी, काम व अन्य चीज़ों से बहुत जुड़ी हुई होती हैं और उनके प्रति ईमानदार होती हैं। VANDANA नाम की महिलाओं को बदलाव बिल्कुल पसंद नहीं होता। चूँकि वृषभ राशि से संबंधित VANDANA नाम की महिलाओं को बदलाव पसंद नहीं होता है, इसीलिए इनके व्यवहार में अड़ियलपन देखने को मिलता है। वृषभ राशि से जुड़ी VANDANA नाम की लड़कियों पर विश्वास किया जा सकता है। इनमें खूब धैर्य होता है और ये हमेशा खुश रहती हैं। VANDANA नाम की महिलाओं पर आंख मूंद कर भरोसा किया जा सकता है।
VANDANA नाम के लिए शुभ रत्न कौन सा है? इस नाम के लिए हीरा रत्न बहुत ही शुभ है। शुक्र ग्रह की शांति के लिए हीरा पहना जाता है। यह दो से सात रति तक का होना चाहिए। इसको शुक्रवार के दिन भरणी, पूर्वा फाल्गुनी या पूर्वाषाढ़ा नक्षत्रकालीन सोने या फिर प्लेटिनम की अंगूठी में जड़वाकर शुभ मुहूर्त में ही धारण करना चाहिए। इसके बीज मंत्र ओम द्राम द्रीम द्रोम सह शुक्राय नमः। हीरे के अभाव में श्वेत गोमेद धारण कर सकते हैं। हीरा धारण करने से बलवीर्य, धनलक्ष्मी, मंदाग्नि, स्वरभंग व कामजन्य रोगों की शांति होती है। याद रखें कि रत्न हर किसी को लाभ नहीं पहुंचाते हैं। कई बार इन्हें धारण करने से हानि भी हो सकती है। इसीलिए किसी अच्छे रत्नों के जानकार से एक बार अवश्य मंत्रणा करें और उनके मार्गदर्शन के बाद ही रत्न को धारण करें। दोस्तों, आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि आपको चैनल पर आने वाली नई वीडियोस की जानकारी भी मिलती रहे। यदि आप भी किसी नाम की वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे नाम लेटेस्ट वीडियो के कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिए। आपको जल्दी ही उस नाम से संबंधित सारी जानकारी दी जाएगी। धन्यवाद।